नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pawan mishra। PkHindiGyanBook video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कैसे आप किसी के वेबसाइट का JavaScript Code कॉपी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे वेबसाइट में जो ऊपर यहाँ पर डेट टाइम कोड लगा हुआ है, गुड आफ्टरनून कोड लगा हुआ है, तो ये कोड जो है और यहाँ पर लोगो मूव कर रहा है मेरे वेबसाइट पर, और यहाँ पर जो दीपावली जो है रॉकेट effect लगा हुआ है, ये सब कैसे आप खुद क्रिएट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज मैं इसी के बारे में बात करने वाला हूँ। आज का यह वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है आपके लिए। दोस्तों मैं आपको ये नहीं बताने वाला हूँ कि नहीं केवल आपको कोड कॉपी करना है, मैं आज आपको बताने वाला हूं कि उस कोड की प्रॉपर्टी कैसे कॉपी करके आप अपने वेबसाइट पर यूज कर सकते हैं और एक JavaScript नया कोड क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं आपको इसमें कॉपी करना भी बताऊंगा कि कैसे आप किसी का JavaScript कॉपी कर सकते हैं और फिर उसे आप कैसे यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों लाइक अभी कर लीजिएगा, नहीं तो आप भूल जाएंगे बाद में कि लाइक करना है। दोस्तों अभी आप लाइक कर दीजिए मेरे वीडियो को, और अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं हमारे चैनल पर तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारे, हमें आपसे यही आशा होती है दोस्तों कि आप हमारे वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो दोस्तों चलिए अब देखते हैं कि कैसे आप अपनी वेबसाइट पर यूज कर सकते हैं दूसरे का JavaScript Code. तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर कुछ कोड आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं नीचे जो यहाँ पर थ्री कोड यहाँ पर लगे हुए हैं, ये डेट टाइम और गुड मॉर्निंग कोड यहाँ पर लगे हुए हैं। तो ये वाले कोड मैंने बहुत दिन पहले किसी, अ, यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन से इसे डाउनलोड किया था, लिंक मिला था दोस्तों। वो था, अ, जो है टेक्निक गुरुजी, मैं उन्हें जानता नहीं हूँ, उनका चैनल है टेक्निक गुरुजी। तो उन्होंने ये वाला कोड डिस्क्रिप्शन में दिया था तो मैंने डाउनलोड कर लिया था। फिर मैंने अपने वेबसाइट पर यूज किया, पर अभी थोड़े दिन हुए हैं और इसे, अ, इसका जो डोमेन है वो एक्सपायर हो चुका है, तो इसीलिए ये कोड जो है अब वर्क नहीं कर रहा है। और दोस्तों अभी जो आप ऊपर देख रहे हैं ये वाला फर्स्ट वाला जो कोड है P K code dot wapzim dot com website पर मैंने इसे ऐड किया हुआ है, जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं। जब आप भी ऐड करेंगे तो आपका वेबसाइट का जो नाम होगा वो यहाँ पर लगाना होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो ये वाला कोड है यही मेरे वेबसाइट पर यहाँ पर वर्क कर रहा है। ये जो दिवाली effect code है वो यही वाला कोड है जो मेरी वेबसाइट पर वर्क कर रहा है। तो दोस्तों अब सबसे पहले चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ से बैक कर लेता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मेरे पास एक जो ये वाला कोड है, यहाँ पर ये वाला पूरा कोड है, तो मैं बताऊंगा कि कैसे आप इसे कॉपी कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इस कोड को दिखाता हूं कि कैसे आप इसे यूज कर सकते हैं। तो सिंपली दोस्तों इस कोड को आपको कॉपी कर लेना है। देखिए मैंने यहाँ से ऑल कॉपी कर लिया। इसके बाद दोस्तों मैं इस वेबसाइट पर आता हूँ। ये मेरी वेबसाइट है जिस पर मैं ट्यूटोरियल बना रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको आने के बाद पैनल पर सिंपली क्लिक कर लेना है। मैं रिफ्रेश करके आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर कोई भी कोड नहीं लगा हुआ है। तो मैं यहाँ पर पैनल मोड पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों जब स्क्रॉल करके आप नीचे आएंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं js file maker, यहाँ पर ये वाला एक ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर नो जेएस फाइल क्रिएटेड, तो यहाँ पर क्रिएट न्यू जेएस फाइल पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद जो कोड मैंने कॉपी किया है वो यहाँ पर ला करके पेस्ट कर देना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर सबमिट पर सिंपली क्लिक कर देना है। अगर आपको कुछ एडिट करना है दोबारा से तो वैसे आप इसमें छेड़छाड़ ना करें, नहीं तो ये कोड वर्क नहीं करेगा। तो यहाँ पर एडिट वाला जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है यहाँ पर देख सकते हैं, इस पर क्लिक करके आप इसे एडिट कर सकते हैं और डिलीट वाले बटन पर क्लिक करके आप इसे डिलीट कर सकते हैं। और दोस्तों ये जो लास्ट वाला ऑप्शन है गेट जेएस फाइल कोड, तो इस पर आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आपको ये कोड मिल जाएगा। इसके बाद अब दोस्तों आपको करना क्या है, इस कोड को यहाँ से ऑल सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर नोटपैड में यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर नोटपैड ओपन कर लिया। इसके बाद यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। फिर दोस्तों अब आपको करना क्या है, अपनी वेबसाइट पर दोबारा से आना है और होम पेज पर। तो चलिए मैं यहाँ पर होम पेज पर आ जाता हूँ व्यू मोड पर क्लिक करके। इसके बाद आपको अपने वेबसाइट का जो लिंक है इसे आपको कॉपी कर लेना है, यहाँ से लेकर के और यहाँ डॉट कॉम तक, एच टी टी पी से लेकर के डॉट कॉम तक कॉपी कर लेना है। फिर दोस्तों यहाँ पर आपको पेस्ट करना है script S R C equal to और इन्वर्टेड कोमा। इसके बाद आपको इन्वर्टेड कोमा और स्लैश के बीच में आपको यहाँ पर, मैं यहाँ पर थोड़ा स्पेस दे देता हूँ और फिर यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। अब आपको स्पेस यहाँ से रिमूव कर देना है। और फिर दोस्तों अब ये कोड जो है रेडी हो चुका है। अब इस कोड को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। इसके बाद लेकर के अपने वेबसाइट पर ऐड कर देता हूँ। दोस्तों ऐसा नहीं कि ये कोड इसी वेबसाइट पर वर्क करेगा, ये किसी भी वेबसाइट पर आप ऐड करेंगे तो वर्क करेगा। तो अब दोस्तों सिंपली मैं पैनल मोड पर क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको जाना है हेडर में, तो मैं हेडर पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर एक ड्रॉप डाउन मेनू पर क्लिक करके एक HTML tag code ले लेना है और गो कर देना है। फिर दोस्तों उस कोड को मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। अब इसे टॉप पर ही रहने देता हूँ, ओके पर क्लिक कर देना है।
और फिर मैं अब यहाँ से बैक कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ, एक बार देखते हैं कि ये वर्क कर रहा है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है, ये थोड़े टाइम लगता है इसमें और ये यूसी ब्राउज़र पर अच्छे से कोई वेबसाइट भी वर्क नहीं करती। तो चलिए मैं इसका जो नाम है वेबसाइट का ये कॉपी कर लेता हूँ, क्योंकि आपको दिखाना ज़रूरी है दोस्तों। तो चलिए मैं यहाँ से ये नाम जो है कॉपी कर लेता हूँ। इसके बाद मैं क्रोम ब्राउज़र पर पेस्ट करके आपको दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र पर यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और इसे सर्च कर लेता हूँ। देखिए सर्च करने के बाद देखते हैं कि ये वर्क कर रहा है या नहीं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये जो दिवाली रॉकेट effect है वो ये वर्क कर रहा है बहुत ही अच्छे से। तो दोस्तों इस तरह से आप भी अपने वेबसाइट में JavaScript फाइल कोड जो है कॉपी करके अपने वेबसाइट पर यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों ऐसा नहीं कि ये केवल आपकी वेबसाइट पर वर्क करेगा, अब इस कोड को आप किसी भी वेबसाइट पर ऐड करेंगे तो वो वर्क करेगा। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखा देता हूं कि कैसे आप किसी के भी JavaScript Code की फाइल कॉपी करके और अपने वेबसाइट पर यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए मैं यहाँ पर एग्जांपल आपको जो कोड अभी हमने क्रिएट किया है इसी में आपको दिखा देता हूँ। किस दोस्तों ऐसा नहीं कि एक ही कोड का आप कॉपी कर सकते हैं, किसी भी कोड का आप इस तरह से जो फाइल होती है वो कॉपी कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको इसमें करना क्या है, सिंपली ये जो यूआरएल है इसका सभी में आपको इतना ये यूआरएल मिलेगा, एच टी टी पी से लेकर के और डॉट जे एस एस तक आपको इतना पूरा कॉपी कर लेना है। अब चाहे आप कॉपी कर लें या डायरेक्टली आप इसे ओपन कर लें किसी ब्राउज़र पर। तो चलिए मैं आपको दिखाने के लिए सिंपली यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको क्रोम ब्राउज़र पर आ जाना है और यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है यूआरएल में। यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ और फिर यहाँ पर सर्च कर लेना है। तो देखिए दोस्तों जो कोड अभी-अभी हमने क्रिएट किया है उसकी सारी कोडिंग जो है यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो सिंपली आपको इसे ऑल सिलेक्ट करके कॉपी कर लेना है और फिर आपको अपनी वेबसाइट पर जाना है। तो जैसा प्रोसेस मैंने आपको बताया है, सिंपली आपको पैनल में जाना है। पैनल में जाने के बाद दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, आप सर्च करके देख लीजिएगा। जेएस फाइल में जाना है और new create new JS file पर जाना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है और ओके कर देना है। मैं आपको दिखाने के लिए दूसरा भी पेस्ट कर देता हूँ। इसके बाद गेट जेएस फाइल पर क्लिक करके और कोड कॉपी कर लेना है। फिर सिंपली आपको अपने वेबसाइट का यूआरएल पेस्ट कर देना है। बस आपका कोड रेडी हो जाएगा और कहीं भी आप ऐड करेंगे तो वो वर्क करने लगेगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए प्लीज़ दोस्तों PkHindiGyanBook चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों मैं आपसे यही आशा रखता हूं कि आपको अगर वीडियो पसंद आएगा तो आप लाइक करेंगे हमारे वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मैं केवल आपसे यही बोल रहा हूं कि अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे वीडियो को लाइक करें या फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, जल्द ही हाजिर होंगे इसी तरह की इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।